नमस्कार मेरे साथियों, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। एक बार फिर स्वागत है आपके अपने favourite YouTube platform Shiv education news. तो भाई आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं Army Air Defence College की तरफ से जो आपकी वैकेंसी निकल कर आई थी, फायरमैन के अंदर ये वैकेंसी निकल कर आई थी। पंद्रह पदों पर ये टोटल है वैकेंसी निकल कर आई थी। ऑफलाइन ये भर्ती थी, तो अब इसके ऑनलाइन offline form है वो शुरू हो गए हैं। पैंतालीस दिन इसके जो है वो फॉर्म की लास्ट डेट रहने वाली है। आपको कौन कौन सी कैटेगरी के अंदर है ये आप देख सकते हो। Air army air defence college Orissa की तरफ से ये वैकेंसी निकल कर आई है, जिसका offline form वो शुरू हो गया है। और इस वीडियो के अंदर हम आपको ये बताने वाले हैं कि offline form किस प्रकार आपको भरना है। तो सबसे पहले आप ये देख, देख सकते हो नोटिफिकेशन के अंदर हम हम आए हैं, आपको वैकेंसी के बारे में भी जानकारी दे दे देते हैं, एज के बारे में भी जानकारी दे देते हैं। आप ये देख सकते हो आपकी जो आपकी फायरमैन की पंद्रह पदों पर ये वैकेंसी है, ये अलग अलग कैटेगरी वाइज अलग अलग वैकेंसी है। आपकी एज है वो अठारह से सत्ताईस साल रहने वाली है, ओबीसी के अंदर अठारह से तीस साल और एस सी एस टी के अंदर अठारह से बत्तीस साल, ठीक है। एजुकेशन क्वालिफिकेशन कौन कौन इसके अंदर फॉर्म भर सकता है, तो भाई टेंथ पास फॉर्म भर सकता है, तो ये सभी के लिए अच्छी न्यूज़ है। फिजिकल आपका इसके अंदर कराया जाएगा। फिजिकल आप देख सकते हो ऑफिशियल नोटिफिकेशन के अंदर आपका फिजिकल है वो रन आपकी रनिंग वगैरह कराई जाएगी। आपकी हाइट एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर होनी चाहिए, ठीक है। आपको चेस्ट इक्यासी पॉइंट पाँच होना चाहिए, वेट आपका पचास के जी मिनिमम होना चाहिए। आपकी रनिंग होगी तिरसठ पॉइंट पाँच के जी, आपको वजन ऊपर लेकर एक सौ तिरासी मीटर आपको रनिंग छियानवे सेकंड में पूरी करनी है और रस्सा वगैरह भी चढ़ना है, ठीक है। इसमें फायर का आपका डिप्लोमा नहीं मांगा गया है, इसमें आपको डिज़ायरेबल है, अगर है तो ठीक है, वरना नहीं ज़रूरत है, ठीक है। ये आपका एड्रेस वगैरह हो गया है, तो आपका इसके अंदर आपका सबसे पहले आपका फिजिकल होगा, उसके बाद रिटर्न एग्जाम का कंडक्ट है वो कराया जाएगा, ठीक है। ये आपने आपको मैं जानकारी देती। अब चलिए आपको ऑफिशियल नोटिफिकेशन के अंदर offline form के अंदर लेकर चलते हैं किस प्रकार आपको फॉर्म भरना है, ठीक है। और भाई ये नोटिफिकेशन और आपको offline form कहाँ से डाउनलोड करना है, तो भाई मैं Telegram के अंदर डाल दिया है। Telegram का लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर दे दिया हुआ है, उसके माध्यम से आप ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन भी चेक कर सकते हो और offline form भी चेक कर सकते हो और आराम से आप फॉर्म वो भर भर सकते हो। तो चलिए आपको इसी वीडियो के अंदर हम अलग से वीडियो नहीं प्रोवाइड कराएंगे, इसी वीडियो के अंदर हम आपको बता देंगे किस प्रकार आपको फॉर्म भरना है। यहाँ पर ये आपका आपके आपके सामने offline form कुछ इस प्रकार का होने वाला है, तो आप ये देख सकते हो पूरा offline form वो आपका Telegram के अंदर डाल दिया गया है। पूरा आपको मैं फॉर्म दिखा रहा हूँ जिसके अंदर दो पेज का ये आपका फॉर्म है वो रहने वाला है, ठीक है। एक एडमिट कार्ड होगा और एक यहाँ पर ये आपका फॉर्म है वो होने वाला है। तो सबसे पहले आपको ये आपका एड्रेस है वो दिया हुआ है फॉर्म के अंदर, तो आपको इसमें कोई छेड़छाड़ नहीं करनी है। The commandant officer यहाँ पर एयर डिफेंस कॉलेज आपका उड़ीसा के अंदर ये आई हुई है डिस्ट्रिक्ट गयान के अंदर। यहाँ पर आपको सबसे पहले क्या करना है, अपनी आपकी फ़ोटो यहाँ पर आपको चिपकानी होगी। दो फोटो आपको चाहिए, ठीक है, दो फोटो आपको चाहिए। इसके ऊपर आपको सेल्फ अटेस्टेड भी करना, अपने साइन भी कराने हैं और यहाँ पर करने हैं और आपको अच्छी तरह से जो आपकी नवीनतम फोटो है वो लगानी है, ठीक है। उसके बाद में आपको क्या करना है, यहाँ पर आप देख सकते हो पोस्ट, आपको जिस पोस्ट से अप्लाई करना है तो भाई इसके अंदर एक ही पोस्ट है फायरमैन की, तो आपको यहाँ पर फायरमैन इस तरह लिख देना है। उसके बाद में दो नंबर आपका नंबर के अंदर है कि आपकी कास्ट कौन सी है, तो आप जिस कैटेगरी से हो उस पर आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको देख दे, देख सकते हो S C S T O B C E W S, इसमें आपको कर देना है। पर आप जैसे ही अगर भाई जनरल से हो, ओ बी सी के अंदर आपको किसी आपके और जो आपकी सब का कास्ट है वो भी आपको इसके अंदर लिखनी है, ठीक है। उसके बाद में आपको आपको फुल नेम आपको यहाँ पर लिखना है कैपिटल लेटर के अंदर, सेक्स आपको लिखना है मेल या फीमेल के रूप में हो तो। उसके बाद में आपको पाँच नंबर पॉइंट के अंदर अपना फादर्स नेम लिखना है कैपिटल लेटर के अंदर, डेट ऑफ बर्थ आपको लिखनी है, ठीक है। आपको एज आपको लिखनी है, काउंट करनी है आपको। जैसे इसकी फॉर्म की जो ला, लास्ट डेट है वो ग्यारह बारह दो हज़ार तेईस इसकी फॉर्म की लास्ट डेट है। और अपनी जो आपको डेट डेट ऑफ बर्थ है, आप गूगल के अंदर जाकर एज की कैलकुलेटर अगर सर्च करोगे तो उसमें आपको डेट ऑफ बर्थ और फॉर्म की लास्ट डेट डाल देनी है, उसके हिसाब से ये ईयर और मंथ और डेट सब कुछ आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद आपको नेशनलिटी लिखनी है, सभी इंडियन होंगे। रिलीजन आपको लिखना है हिंदू मुस्लिम जो भी आप हैं। मैरिज सर्टिफिकेट के अंदर आपको लिखना है मैरिड है या अनमेरिड है आप। उसके बाद एजुकेशन क्वालिफिकेशन इसके अंदर भाई टेंथ प्लस मांगा गया है तो आपको टेंथ भी ला, ला, लगा सकते हो, ट्वेल्थ भी ला, लगा सकते हो। उसके बाद में मांगा गया है एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट अगर है तो ठीक है, वरना आप नो लिख सकते हो या खाली छोड़ सकते हो, ठीक है। उसके बाद में क्रॉस एड्रेस और आप एंड मोबाइल नंबर और present address and mobile number, तो इसके अंदर अगर आप यहाँ पर अगर एक ही जगह रह रहे हो तो दो, दोनों सेम लिख सकते हो। अगर आपको यहाँ पर एडमिट कार्ड जिस यहाँ पर मंग, मंग, मंगाना है तो आपको वो आप परमानेंट एड्रेस के अंदर लिख, लिख सकते हो और आपको जो पुराना एड्रेस है वो यहाँ पर आपको दे देख सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर आपको जिस प्रकार आपको एडमिट कार्ड मंगाना है उस हिसाब से बता सकते हो, ठीक है। आगे पंद्रह नंबर यहाँ पर आपको इसके अंदर आपके जो आपके तो थोड़े यहाँ पर रिक्रूटमेंट बोर्ड के ऊपर जानकारी दी गई है कि आपको इसके अंदर आपके ऊपर आपकी किसी जॉब के अंदर तो नहीं हो। सोलह नंबर पॉइंट के अंदर आपको इसके अंदर कोर्ट केस के बारे में मांगा गया है कि अगर आपको कोर्ट केस में हो या नहीं हो तो इसके अंदर आपको नो नो कर देना है या आपको आपको खाली छोड़ देना है। उसके बाद सत्रह नंबर पॉइंट के अंदर आपको लिखा हुआ है कि एयर डिफेंस कॉलेज के अंदर आपका कोई रिलेटिव यहाँ पर आपका जॉब कर रहा है नहीं नहीं कर रहा है, अगर कर रहा है तो यस या वरना नो कर देते हो, ठीक है। उसके बाद में आपको डिजायरेबल आप डिस्क्रिप्शन में आ, आ जाना। उसके बाद में आपको क्या करना है, अपना नाम यहाँ पर लिखना है, ठीक है। यहाँ पर नाम लिखने के बाद में आपको सिग्नेचर करने हैं अपने। उसके बाद प्लेस एंड डेट, अब प्लेस एंड डेट को आप भाई जिस तारीख को फॉर्म भर रहे हो उसी तारीख को, यानी कि आपको आज फॉर्म भर रहे हो, आज फॉर्म को डाल रहे हो, उसी के यहाँ पर तारीख लगाए, पहले पहले की तारीख ना लगाए। उसके बाद जो मेन पेज आ जाता है भाई, मेन पेज ये आपका यही एडमिट कार्ड है वो आने वाला है, ठीक है। तो उसे आराम से आप भरें।
आराम से मैं बताऊंगा किस प्रकार आपको भरना है और इसी को ये यही आपका एडमिट कार्ड है वो आने वाला है। यहाँ पर आपको सबसे पहले अपनी पासपोर्ट साइज फ़ोटो लगा देनी है। पोस्ट आप ये देख सकते हो फायरमैन है, अपना फुल नेम है, फादर्स नेम है और आपका एड्रेस है जहाँ पर आपको एडमिट कार्ड मंगवाना है, ठीक है, वो यहाँ पर आपको लिखना है और आपको विद मोबाइल नंबर, ठीक है, अपने पिन कोड वगैरह जहाँ पर आपको एडमिट कार्ड मंगवाना है वो एड्रेस यहाँ पर आपको लिखना होगा। नीचे इसी के अंदर आपको ये यहाँ पर लिखे हुए हैं इंडेक्स नंबर, रोल नंबर वगैरह, date of exam, time, written exam और यहाँ पर आपको विजन और यहाँ पर सिग्नेचर वगैरह है। तो ये आपको खाली छोड़ देना है। इसके ऊपर आपके रोल नंबर वगैरह आएंगे, डेट आएगी कि कितनी तारीख को एग्ज़ाम रहने वाली है। तो ये आपने मैं, मैंने फॉर्म की आपको जानकारी दे दी। डॉक्यूमेंट की बात कर लेते हैं तो डॉक्यूमेंट आपको कौन कौन से लगेंगे यहाँ पर आपको बात करते हैं। सबसे पहले आपको मैं आपको पीडीएफ के अंदर ही दिखा देता हूँ कि कौन कौन से डॉक्यूमेंट लगने वाले हैं आपको। उसके बाद में यहाँ पर एक अलग से फॉर्म लेना होगा जिसके अंदर आपको लिखना होगा application for the post fireman, ठीक है, जिस कैटेगरी से हो, ठीक है, वो आपको लिख, लिखनी होगी। और यहाँ पर आपको ये एड्रेस है वो आपको यहाँ पर चेंज करना है। यहाँ पर थोड़ा गलती से लिख लिख गया होगा तो यहाँ पर आपको टू वाला है, कमांडेंट ऑफिसर यहाँ पर ये जो है उड़ीसा वाला, ये आपको इस तरफ लिखना है और ये फ्रॉम वाला वो इस तरफ लिखना है, ठीक है। तो आपको एक्सचेंज कर देना है। यहाँ पर आपको दो डाट टिकट भी लगानी है, ठीक है। अब मैं आपको डॉक्यूमेंट की भी जानकारी दे देता हूँ। डॉक्यूमेंट आपको मैं ऐसे ही डायरेक्ट है वो बता देता हूँ, मेन मेन जो आपको डॉक्यूमेंट रहेंगे। सबसे पहले आपके आपका टेंथ पास की अगर आपको मार्कशीट है वो लगानी है तो उसकी फ़ोटोकॉपी लगानी है, ठीक है। ट्वेल्थ की भी आप लगा सकते हो। उसके बाद आपका आधार कार्ड, ठीक है, और उसके बाद एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट अगर आपके पास है तो एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट लगा दो, और यदि आपके पास फायरमैन का अगर डिप्लोमा है तो वो लगा सकते हो, ठीक है। और इसके अंदर आपको क्या मांगा गया है, और इसके अंदर आपको किसी प्रकार की कोई आपको विशेष डॉक्यूमेंट नहीं मांगा गया है। यहाँ पर सभी ये जो डॉक्यूमेंट है वो सेल्फ अटैच्ड होने चाहिए। फ़ोटो वगैरह एक दो एक्स्ट्रा डाल सकते हो तो वो डाल सकते हो इसके अंदर फ़ोटो वगैरह, और कोई आपको डॉक्यूमेंट नहीं लग, लगने वाले हैं। और आपको किसी प्रकार की और कोई जानकारी आपको इसके फॉर्म के ऊपर चाहिए तो कमेंट बॉक्स के अंदर कमेंट कर दें, आपको पूरी जानकारी इस फॉर्म की आपको दे देंगे। जैसे ही एडमिट कार्ड के ऊपर कोई अपडेट आएगी तो आपका भाई आपके लिए जरूर अपडेट देगा। आपको चैनल को सब्सक्राइब करना है, वीडियो को शेयर करना है, क्योंकि आपका भाई आपके लिए इतनी मेहनत कर रहा है तो आपको भी सपोर्ट करना आपका भी दायित्व है। और आपको मैं फिर बता दूँ, अगर आपको फॉर्म और आपका जो ये नोटिफिकेशन डाउनलोड करना है तो डिस्क्रिप्शन में Telegram का लिंक दिया हुआ है, Telegram ज्वाइन हो जाए, वहाँ पर मैंने डाल रखा है। आप किसी भी offline form है वो उस Telegram के माध्यम से प्राप्त कर सकते हो। जिसे फॉर्म आता है तो वहाँ पर आपको अपलोड कर दिया जाता है। मिलते हैं नए वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम साथियों।